दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका प्रकास.p VLOCKS पे दोस्तों बहुत दिनों के पाद मैंने आज एक वीडियो अपडेट किया है और यह बहुत ही छोटा सा वीडियो है दरसल मैं अपने विलेज गया था अपने नेदी प्लेस किया था तो वहां पे मैंने जो मेरा बाग है उस बाग में कुछ पेंड है कुछ पेंड लगे हुए हैं कुछ ट्रीज हैं तो उनी को मैंने इस व्लॉग में दिखाया है जैसा कि आप यह देख पारें यह जैक फ्रूट है जिसे आम भासा में कटल कहते हैं और यह कटल का पेड काफी खुबसूरत है तो मैंने सोचा क पसंद आए तो जरूर लाइक करिएगा और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा और आप मुझसे कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट चरूर करिएगा दोस्तों आप जो यह देख रहे हैं यह लेमन ट्री है और बिल्कुल छोटे छोटे इसमें फला रखे हैं और यह दस बारा पेड लगे हुए हैं और यह जब बड़ेगा तो येलो कलर का हो जाएगा भी तो ग्रीन है आप देख पा रहे हैं और पेड़ की साइज जो है तकरीवन यह जो लामन ट्री है इस पेड़ की साइज कम से कम साथ पीठ है बहुत ही छोटे साइज के यह पेड़ होते हैं लेकिन इस पर फल बहुत ज्यादा आ जाते हैं दोस्तों यह जो आप देख रहे हैं चारा काटने वाली मसीन है इसमें इस तरफ से चारा घुचता है यहां से और ऐसे यहां से इसको चलाया वकरल जाता है इस हैंडल पकड़ कहाँ एक इसको राउंड राउंड गोल-गोल गुमाय जाता है और इस तरफ से हां पर चारा आता है और यह जो तेज देख रहा है इससे इसकी चारे के कटाई हो जाती है अ तो दोस्तों आप ये जो देख रहे हैं अभी ये दरसल एक मैंगो ट्री है आम का पेड़ है इस पे फल हैं लेकिन काफी दूर हैं इसलिए आपको ये दिखाई नहीं देंगे इस पे आम के फल काफी ज़्यादा मात्रा में आए हुए हैं उपर के साइट लेकिन पेड़ की जो हाइट है वो लंबाई है वो काफी ज़्यादा है इस वज़े से आपको ये दिखाई नहीं देंपार हैं यहाँ पे बहुत छोटा सा एक टेंपल भी है आप पर से देखेंगे और यह जो आप देख रहें यह सीता फल कहते हैं सरीफा लेकिन इसमें भी कोई फ्रूट नहीं आया हुआ है कोई फल नहीं आ हुआ है क्योंकि यह बैसिकली ठंडी के सीजन में विंटर का जब सीजन आएगा तो उसमें यह फ्रूट आ जाते हैं और यह मैंगो है आम का पेड़ है यह चोटा सा मेरा बाग है जहां पर हम लोग घूमते तेलते हैं जब विलेज जाते हैं और यह चोटा सा टेंपल है मंदिर है और दोस्तों यह बेल का पेड़ है जिसे सिर्फल भी कहते हैं इसमें बस एक फूट अभी आया हुआ था आपको यह वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा और इसमें कुछ जादा खास नहीं है बस इतना ही नमस्कार धन्यवाद टेक केर पापाई झाल